Hello everyone, my name is Anish Singh Thakur और मैं market एनालिसिस वीडियो के लिए स्टॉक्स ढूंढ रहा था। एंड, uh, तो मैं कुछ अलग तरीके से स्टॉक्स ढूंढ रहा था इस बार, you know, जिसमें हम थोड़ा सा ओपन इंटरेस्ट या थोड़ा से वॉल्यूम्स या थोड़ा सा टेक्निकल जा करके स्टडी करें। तो मैंने सोचा ये आइडिया आपके साथ भी शेयर करता हूँ कि आप भी कैसे अपने घर पे बैठ के आराम से कुछ स्क्रीनर्स को यूज करके थोड़ा सा आसान कर सकते हो। जैसे थोड़ा आसान हो गया मेरे लिए। तो देखो इस दुनिया में बहुत टाइप के स्क्रीनर होते हैं, जैसे स्क्रीनर डॉट इन नाम की एक वेबसाइट है, Tickertape नाम की एक वेबसाइट है, SENSIBULL नाम की एक वेबसाइट है। There are so many websites. तो हम धीरे धीरे करके सबको स्टडी करेंगे, ठीक है। सब में पेड वर्जन भी आता है, सब में फ्री चीजें भी होती हैं, ठीक है। तो वैसे ये सारे के सारे बहुत चीप मतलब वो अमाउंट रहते हैं। जैसे Tickertape तो शायद बहुत कम का रहता है, SENSIBULL भी छह महीने के लिए पाँच छह हजार में मिल जाता है, तो ऐसा है, ठीक है। तो अब मैं आपको ना निकालना चाहता हूँ कि जैसे कि देखो यहाँ Tickertape में भी हमारे पास ना यहाँ पे आने के बाद हम ये एड फिल्टर पे जाने के बाद इसका बहुत डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा मैं आपके लिए, क्योंकि बहुत डिटेल में बनाना पड़ेगा। यहाँ पे बहुत सारी चीजें फंडामेंटल के लिए भी बनाऊंगा, टेक्निकल के लिए। टेक्निकल में जाएंगे तो इतनी सारी चीजें दी हुई हैं, हम ये सब यूज करके भी बहुत कुछ निकाल सकते हैं। फिलहाल मैंने 200 EMA को क्लिक करा, यहाँ पे 200 EMA click करने के बाद मैंने क्या करा, इसको, इसको यहाँ पे आने के बाद इसको मैंने ये करा, तो देखो दिखा रहा है कि 200 EMA यहाँ पे है और market प्राइस यहाँ पे है, ठीक है। एक सेकेंड, तो देखो एक चीज मैं चाहता था, क्योंकि market देखो market एनालिसिस वीडियो में डिस्कस करेंगे market का क्या होने वाला है, it's going to go more bearish, वो तो दिख रहा है। अब बेरिश है तो मैं कौन से स्टॉक पकड़ना चाहता हूँ, आप खुद देखो आपको कौन से स्टॉक चाहिए। ऐसे स्टॉक चाहिए जो ऑलरेडी गिर चुके हैं या किसी सपोर्ट को तोड़ सकते हैं, मेरे हिसाब से जो सपोर्ट को तोड़ सकते हैं। तो ऐसा कौन सा स्टॉक होगा, तो 200 EMA पे आकर के हमने चेक करा तो हमें देख के समझ में आ रहा है कि ये 719 और 700 कौन सा स्टॉक पास में अपने 200 EMA के, तो बहुत सारे और निकलेंगे, but ICICI bank best pick है। तो आईसीआईसीआई बैंक का हम चार्ट खोलेंगे, तो आईसीआईसीआई बैंक का चार्ट खोलने के बाद हमें क्या मालूम चलता है कि भाई हम एक इंपॉर्टेंट लेवल पे तो है ही, हम 200 मूविंग एवरेज पे सपोर्ट ले रहे हैं, अपन सपोर्ट ले रहे हैं। अगर ये सपोर्ट टूटेगा, देखो टूटेगा तो market फेल, market गिरता है, भले रिटेस्ट के बाद गिरता है बट गिरता है, बट अपने लेवल को नहीं तोड़ पाता। अगर नीचे गया तो रेजिस्टेंस फेस करता है। तो अगर मंडे के दिन मुझे यहाँ पे आईसीआईसीआई बैंक में कैंडल रेड मिलती है तो ये मेरे लिए इंट्राडे भी ट्रेड बन सकता है। अगर ये गैप डाउन ओपन होता है 200 मूविंग एवरेज के नीचे, तो क्या देखो लेवल मैंने टू, मैंने डेली टाइम फ्रेम से निकाला और एक्शन मैंने छोटे टाइम फ्रेम पे लिया 15 मिनट या 30 मिनट, तो भी ये पॉसिबल है। तो इसीलिए पहला तरीका, आप ऐसे स्टॉक ढूंढो, अभी की market कंडीशन है, पता है market गैप डाउन खुलेगा, थोड़ा खुलेगा and it will start the journey, तो एक अच्छा स्विंग ट्रेड बन सकता है keeping our stop loss above 200 moving average. तो एक बहुत अच्छा स्विंग ट्रेड बन सकता है। शॉर्ट टर्म स्विंग ट्रेड भी बन सकता है और इंट्राडे ट्रेड भी बन सकता है मंडे के लिए आईसीआईसीआई बैंक। कैसे निकाला? Tickertape खोला हमने, Tickertape खोलने के बाद उसमें अपना ये कर दिया, क्या बोलते हैं, 200 मूविंग एवरेज वाला एक चीज निकाल लिया। तो एक टेक्निक ये हो सकती है मूविंग एवरेज को यूज करके। दूसरी टेक्निक मैं आपको बताता हूँ। पहला ये, ये था, मैं एक मिनट इसको ना लॉग आउट कर देता हूँ और लॉग आउट करने के बाद आता हूँ एक बार टेक्निकल फिल्टर में। तो यहाँ पे 200 ईएमए हमको फ्री में मिल रहा है। तो देखो गुड न्यूज है गाइस, हमको यहाँ पे 200 ईएमए फ्री में मिल रहा है, लॉग आउट करके किया तो भी। तो सिंपल है, आप इसको सीधे मेरे लिंक से आप अपना अकाउंट खोलो Tickertape में, बाय नहीं करना, करना आपकी मर्जी है, बट ये फ्री में भी अपन को ये वाला फीचर मिल रहा है। आज मैं एक ही फीचर की बात करूंगा, 200 मूविंग एवरेज, क्योंकि हमें 100 स्टॉक नहीं, बहुत कम स्टॉक निकालने हैं, ज्यादा स्टॉक निकालेंगे तो प्रॉब्लम होगी। So this is Tickertape dot in. कहाँ पे आया Tickertape डॉट इन के अंदर? यहाँ पे आके आपको, आपको आना है, यहाँ पे आना है स्टॉक स्क्रीनर पे। इस पे क्लिक करने के बाद आपको जो भी फिल्टर होंगे सबको रीसेट कर दो, आप रीसेट ऑल कर दो, रीसेट, रीसेट ऑल पे ही है एक्चुअली वो। फिर ऐड फिल्टर पे जाओ, टेक्निकल पे जाओ और यहाँ पे आप 200 ईएमए दिख रहा है आपको, ये लगा लो। 200 EMA is the king of moving averages, ये रहा 200 EMA king of moving averages. इसे लगा करके आप यहाँ पे इसे हाई, यहाँ पे हाई पे क्लिक करके आप आराम से देखो, कंपेयर करो कौन सा आसपास है, जो आसपास है उसे अपने रेडार में लाओ। तो पहला स्टॉक सेक्शन सिलेक्शन मेथड हो गया, फ्री में कर सकते हैं इस Tickertape डॉट इन पे, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, कमेंट में भी मिल जाएगा। इसे आप इंस्टॉल करो, इसे ओपन करो, देखो। और ये इसलिए भी कर रहा हूँ, बोल रहा हूँ इंस्टॉल करो क्योंकि मैं बहुत सारे फंडामेंटल दिख रहा है कितने फिल्टर है, ये फिल्टर ना परफेक्ट वाले आपके लिए मैं लेकर के आऊंगा, फंडामेंटल की भी सीरीज बनाऊंगा फॉर श्योर। तो पहला हो गया आईसीआईसीआई बैंक हमारे लिए, हमको ट्रैक करना है मंडे के दिन के लिए, और मैं ये सब मार्केट एनालिसिस वीडियो में भी दूंगा तो मैं आपको और डिटेल में बताऊंगा। अब दूसरा हम आते हैं SENSIBULL पे। SENSIBULL क्या है, आपके Zerodha से कनेक्ट हो जाता है। लॉगिन पे क्लिक करोगे, Zerodha पे क्लिक करोगे तो अपने आप आपका लॉगिन हो जाएगा। अब यहाँ पे भी शायद पांच छह हजार रुपए के आसपास लगता है, कुछ चार पांच महीने का, तीन महीने का, I don't know, आपको डिस्क्रिप्शन में डिटेल मिल जाएगी। इसमें क्या फायदा होता है, आप एनालाइज पे क्लिक करो और आप स्क्रीनर पे आओ। अभी स्क्रीनर पे आने के बाद ना आप सबसे पहले ना यहाँ पे क्या करो, मार्केट में सिर्फ वॉल्यूम स्पाइक क्लिक कर दो। आपको दिखेगा सिर्फ तीन स्टॉक ऐसे आ रहे हैं जिनके अंदर हाई वॉल्यूम आया है। हाई वॉल्यूम आया इसका मतलब ये नहीं ट्रेड करना है, ये पहला स्टेप है स्क्रीनिंग का प्रोसेस का। क्या किया मैंने, एनालाइज पे आया, देन एनालाइज पे आया, स्क्रीनर पे आया, यहाँ पे ये बंद था, लिक्विड ओनली तो जरूरी, लिक्विड स्टॉक्स चाहिए अपन को। वॉल्यूम स्पाइक चालू कर दो, बाकी सब बंद रखो। तीन स्टॉक आ रहे हैं फिलहाल के लिए। अब हमारा काम नहीं इन तीनों पे करना। देखो सबसे पहले कि 3.3x वॉल्यूम किस पे, बजाज ऑटो पे, दीपक नाइट्रेट पे 2.7x वॉल्यूम और जुबिलेंट फूड। तो मैंने तीनों के चार्ट स्टडी किए, मुझे तो मैं फिर से करता हूं, मैं सबसे पहले बजाज ऑटो का चार्ट खोलता हूं। अब भाई मुझे तो मजा आ गया, भाई मुझे मालूम है मार्केट बेरिश जाने वाला है, मुझे मालूम है मार्केट सेल आने वाला है, और मैं तो, मैं तो huge fan of one theory, sell at resistance, buy at support, don't sell at support. मतलब you can sell also, but I am a avid follower of one thing, Sell at resistance, sell at top, buy at bottom. तो I would love to sell something which is at top. भले हम ऑल टाइम हाई पे नहीं है, लेकिन हम अपने एक बहुत इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल पे हैं, हम अपने सप्लाई जोन पे हैं, हम एक बुल ट्रैप बना रहे हैं। क्या market खुला ऊपर, सस्टेन नहीं कर पाया, घुस गया भाई नीचे। It's not clearly a bull trap. Bull trap में बाहर क्लोजिंग भी देता है, ये बताइए, ये तो और वीक हुआ, तुम क्लोजिंग भी नहीं दे पाए, वैसे ही घुस गए, मतलब ये क्लोजिंग दे चुका है। अब वॉल्यूम एक्सट्रीम हैवी वॉल्यूम के साथ, market स्ट्रक्चर टॉप, ठीक है, कैंडलस्टिक पैटर्न बेरिश एनगल्फिंग, ठीक है, market स्ट्रक्चर के टॉप पे डबल ट्रिपल टॉप बन रहा है। और क्या हो सकता है, जबरदस्त स्टॉक है स्विंग ट्रेड मारने के लिए बजाज ऑटो, कीपिंग अवर। अब बजाज ऑटो आपको दिखाऊं यहाँ पे कहाँ गया बजाज ऑटो, यहाँ पे दिख रहा है ना, बजाज ऑटो का मैक्स पेन भी 3700 के आसपास दिखा रहा है। तो 3700 क्या होता है, मैक्स पेन क्या होता है, जब भी क्लोजिंग होती, जब भी एक्सपायरी के आसपास सबसे ज्यादा कॉल और पुट यहाँ की मतलब ली गई होती है, ओपन इंटरेस्ट हाईवी होता है यहाँ पे, तो यूजुअली क्लोजिंग उसके आसपास होती है एक्सपायरी के आसपास। तो अभी तो ऑब्वियसली बात है मंथली एक्सपायरी बहुत दूर है, लेकिन फिर भी ये नंबर चेंज होगा तो अलग बात है, बट इसका, इसका जो है ना यहाँ पे बना हुआ है। सो आपको क्या देखने मिलता है, जस्ट एक मिनट, तो सिंपल है गाइस, हमने देखा बजाज ऑटो टॉप पे है, हैवी वॉल्यूम है, एनगल्फिंग कैंडल है और एक डबल टॉप ट्रिपल टॉप जैसा पैटर्न है, और वो पूरा बेयर, और ओवरऑल market सेंटिमेंट बेरिश है। मैक्स पेन बताया 3700 के आसपास है, तो इसका ये टारगेट देना तो भाई तय है, तय है, मतलब बिल्कुल 100% श्योर है कि हमें यहाँ पे अगर अपन शॉर्ट करेंगे तो हमें अभी भी स्कोप है 5% मिनिमम बता रहा हूं मैं, और डेफिनेटली पॉसिबिलिटी यहाँ तक की भी आती है। तो target number 1, target number 2 Bajaj auto. कैसे ढूंढा? कुछ नहीं, मैं गया, मैंने वॉल्यूम स्पाइक देखा जिसमें हैवी वॉल्यूम था, उसका प्राइस एक्शन चेक किया। अगर price action market structure theory के हिसाब से आपके हिसाब से जम रहा है तो दूसरा सिलेक्शन करूंगा अपने स्विंग ट्रेड का मैं बजाज ऑटो का, ठीक है। अब तीसरा, ती, अब और स्टॉक देखते हैं, ठीक है। अब और स्टॉक देखेंगे तो दीपक नाइट्रेट दिखा रहा है। अभी दीपक नाइट्रेट का चार्ट खोलेंगे तो दीपक नाइट्रेट का चार्ट खोलेंगे तो ओके, देखो यहाँ भी वॉल्यूम स्पाइक दिख रहा है मेरे को, और ये मैं क्यों इंटरेस्टेड हूं, मेरे को ना उस डेटा वॉल्यूम स्पाइक सिर्फ इंटरेस्टिंग, मेरे को यहाँ पे बहुत इंटरेस्टिंग डेटा मिल रहा है। भले market सेंटिमेंट नेगेटिव है बट कई स्टॉक्स परफॉर्म कर जाते हैं, कर जाते हैं, और वो आपको कौन बताता है, market स्ट्रक्चर। मैं देख रहा हूं कि ये एरिया बहुत हैवी वॉल्यूम यहाँ पे हुआ हुआ है, वॉल्यूम इंक्रीज हुआ और market क्लोजिंग। तो अगर market इस लाइन के ऊपर क्लोजिंग दे देता है 1831, तो व-, अगर तो one stock to buy Deepak Nitrite, one stock to sell Bajaj Auto as of now, based on volume and price action, not just volume alone, not just price action alone, based on some data points and price action. तो अगर बाय के मूड में हो, अगर आपको लगता है market, अगर आप बुलिश हैं, अगर आपको लगता है market ऐसे यूटर्न ले सकता है, तो Deepak Nitrite very good stock to buy based on price action and volume analysis. Bajaj Auto very good stock to sell based on price action and volume analysis. Now if I come here, Jubilant Food का चार्ट मुझे उतना पसंद नहीं आया। क्यों नहीं आया मुझे जुबिलेंट फूड का चार्ट उतना पसंद?
देखो जुबिलियंट फूड का चार्ट, अगर फूड वर्क्स ही है ना ये, Jubilant food works, Jubilant food, Jubilant food, right, ठीक है। तो देखो मतलब ना कोई ऐसे इनमें को market स्ट्रक्चर के बीच में फंसा हुआ है। देखो वो कैसा था, बजाज ऑटो टॉप पे था, ये कहाँ था अपना Jubilant, sorry Deepak Nitrite bottom पे था, ये कहाँ है, ये बीच में है। तो भाई काटो इसे, ऐसे ऐसे स्टॉक इग्नोर करो। तो डेटा हो पॉइंट होने के बाद भी मैं इसे इग्नोर करूंगा, मैं यहाँ पे वापस से दीपक नाइट्रेट नाइट्राइट खोल लूंगा, ठीक। अब एक सेटिंग मैं आपको और दिखाता हूं। अब आप क्या करें, वॉल्यूम स्पाइक को बंद कर दें, अब अपकमिंग इवेंट छोड़ दें, बाद में कभी इसके ऊपर वीडियो बनाएंगे पक्का। लॉन्ग बिल्डअप है ही नहीं किसी में, शॉर्ट कवर है ही नहीं किसी में, लॉन्ग अनवाइंडिंग है ही नहीं किसी में, शॉर्ट बिल्डअप। अब शॉर्ट बिल्डअप बैंक निफ्टी में, बैंक निफ्टी की बात market एनालिसिस में करेंगे। अगर उसके बाद मैं देखूं यहाँ पे सेकंड रैंक पे 1.7x हाईएस्ट वॉल्यूम के साथ बजाज फाइनेंस यहाँ पे अपन को एक टॉप रैंक पे दिखा रहा है, ठीक है, सब कुछ बढ़िया है। तो बजाज फाइनेंस का आप चार्ट खोलेंगे, बजाज फाइनेंस का चार्ट खोले तो क्या मालूम चला भाई साहब यहाँ पे तो बढ़िया वाला बियर फ्लैग बना हुआ है जो एक्टिवेट हो गया है। एक्टिवेट होने के साथ साथ मारू बोजू कैंडल, अब मारू बोजू कैंडल क्या होती है, मारू बोजू, मारू बोजू कैंडल स्टिक क्या होती है, अगर आप देखेंगे तो जो कैंडल पूरी की पूरी फुल रेड या ग्रीन होती है उसे मारू बोजू कहते हैं। ये बहुत स्ट्रॉन्ग कैंडल होती है, एक इस एक्सट्रीमली पावरफुल कैंडल स्टिक जिसकी लॉन्ग बॉडी नो शैडो होती है। तो अगर आप देखोगे बजाज फाइनेंस तो प्राइस एक्शन तो भाई मारू बोजू कह रहा है, market structure zigzag wave number 1 2 3 के हिसाब से तोड़ रहा है, ठीक है, market सेंटिमेंट नेगेटिव है, पहला सपोर्ट तो मतलब ये क्या छोटे टाइम के स्विंग ट्रेडर इंट्राडे वालों के लिए तो जबरदस्त स्टॉक हुआ। 5500 को तो नंबर मिलना ही है अपन को शॉर्ट करने के लिए। तो और ऑब्वियस सी बात है जिस हिसाब से गिर रहा है हो सकता है ये इस लेवल को भी ब्रीच कर दे। तो यहाँ भी अपन अपने दो टारगेट लेवल बना सकते हैं, एक 5300 रुपीस का और एक 5500 रुपीस का। ये दो लेवल हम अपने टारगेट के लिए बना सकते हैं यहाँ पे 5500 का और 5300 का। अभी 360 मतलब market थोड़ा गैप डाउन खुलता है, शॉर्ट कर दो, इंट्राडे में भी कमा सकते हैं मंडे ट्यूसडे को और स्विंग में भी कमा सकते हैं। तो ये रहा। तो क्या मेथड यूज करा मैंने, मैंने SENSIBULL में गया, SENSIBULL की सेटिंग में मैंने क्या करा, एक बार जैसा market है, market बुलिश जाएगा तो आप थोड़ा लॉन्ग बिल्डअप को देखिए, market बेरिश है तो शॉर्ट बिल्डअप को देखिए, और सिर्फ शॉर्ट बिल्डअप होने से शॉर्ट बिल्डअप तो इतने सारों में है, लेकिन प्राइस एक्शन वाइज मुझे with candle stick pattern marubozu, bear flag है ना, सपोर्ट लेवल के आसपास इजी टारगेट मुझे लगा किसमें है, बजाज फाइनेंस में। तो दो चीज सीखी हमने, जिस तरीके का market है वो वाला बिल्डअप खोल चेक करिए, तो उसमें देखिए कि प्राइस एक्शन किसमें जम रहा है, वॉल्यूम किसमें बढ़ा हुआ है, उससे कुछ नहीं होता, लेकिन उस वॉल्यूम के साथ साथ क्या हमें market स्ट्रक्चर के टॉप या बॉटम पे है तो उनको हम लिख सकते हैं। तो आज के लिए डेफिनेटली मैं market एनालिसिस वीडियो में फिर से चीजें बताऊंगा आप लोगों को, but for swing trades, short term swing trades आपको मैंने दिखाया किस तरीके से हम ये चीज यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो कमेंट करके बताना अच्छा लगा क्या, अच्छा लगेगा तो मैं और स्टडी करूंगा और वीडियोस बनाऊंगा स्टॉक स्क्रीनर्स पे, और डिटेल लाऊंगा, और डेफिनेटली फ्री वाले भी और पेड वाले भी दोनों लाऊंगा, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अभी आपको मेरा था लिंक Tickertape की भी आपको मिल जाएगी, आपको SENSIBULL की भी लिंक मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, और कमेंट पिन में भी कमेंट कर दूंगा। मैं अकाउंट खोल लेना, अकाउंट खोलने के बाद मेरे को कमेंट करके बता देना, तो आपको मेरे को इन्फॉर्म हो जाता है कि मेरे थ्रू कितने अकाउंट्स ओपन हुए। और ऑब्वियसली बात है, अगर आप SENSIBULL बाय करते हो तो उसमें से उसका टेन ट्वेंटी परसेंट हमें मिलता है एज अमाउंट, दैट्स इट। तो ठीक है, तो चलो किसी ना किसी को तो मिलना ही था, आपको तो उतना पे करना। और आपका फायदा ये रहता है ना कि आपको जीएसटी बचेगा। आप मेरे अकाउंट के मेरे लिंक के थ्रू खोलोगे ना, अगर SENSIBULL खोल लेना, क्योंकि मैं SENSIBULL के ऊपर काफी वीडियोस बनाने वाला हूँ, अगर खोलोगे तो आपको डिस्काउंट मिलेगा डायरेक्टली बाय करने से अच्छा इस लिंक के थ्रू, ठीक है गाइस। तो चलो बताओ फिर कैसा लगा। मैं सोच रहा हूँ निफ्टी के ऊपर भी एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊं, कमेंट में बताओ do you want a dedicated video for Nifty index के लिए कि क्या होने वाला है। मार्केट एनालिसिस तो बनाऊंगा ही बनाऊंगा, ठीक है। चलो मिलते हैं आपसे किसी और वीडियो में। Thank you so much guys, bye bye.